नमस्कार, एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है स्टाफ Solution के यूट्यूब चैनल में। पहला निवेदन ये है कि जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है ऑलरेडी, पूरा वीडियो देख लेना ध्यान से, ठीक है। बाद में कंप्लेन मत करना कि सर नौकरी नहीं मिली, ठीक है, क्योंकि ये नौकरी वाला ही चैनल है और सब सारी इन्फॉर्मेशन हर वीडियो में बहुत अच्छे से बताता हूँ। लेकिन आप लोग गलती क्या करते हो, अतुल मीणा वाली, ठीक है। अतुल मीणा जैसे एक नाम का बंदा है अतुल मीणा, ठीक है। पिछले पाँच साल में जो है कम से कम पाँच हज़ार बार भाई ने फ़ोन किया होगा, लेकिन आज तक वीडियो नहीं देखा। जब भी मैं पूछता हूँ कि आपने क्या देखा, बोले जो आपने बताया वो देख लिया, लेकिन हकीकत यह है कि देखा नहीं आज तक कुछ भी, ठीक है। अभी कुछ देर पहले ही फ़ोन भी आया था उनका, इसलिए जो है आ, आपको ये जानकारी दे रहा हूँ, ठीक है। पूरा वीडियो देखा करो, ध्यान से देखा करो, लास्ट में कोई गलत चीज़ तो बताते नहीं है यार। सलमान खान का वीडियो देखने, सलमान खान की पिक्चर देखने पाँच सौ रुपये का टिकट लेकर के टॉकीज में चले जाते हो और फोकट में पैसा कमा करके आ जाते हो, तो ये तो काम की चीज़ है और फ्री में देखने के लिए मिल रहा है, तो इसको देखने में दिक्कत होती है। फिर शिकायत करते हो सरकार से, हमसे, स्टाफ Solution से कि सर नौकरी नहीं मिली, ठीक है। चलो अब आते हैं मुद्दे की बात पे। मुद्दे की बात ये है कि एक बहुत महत्वपूर्ण बात आपसे करना चाह रहा था, ठीक है। दोनों लोगों के लिए है, जिनका नंबर पेड ग्रुप में ऐड है और जिनका नंबर फ्री लिस्टिंग में ऐड है, जिनका पेड ग्रुप में ऐड नहीं है उनके लिए भी, ठीक है। पहले फ्री लिस्टिंग वालों से बात करूंगा, ठीक है। भैया, बहना, भैया, चाचा, काका, नाना, फूफा, दादा, जो भी आप हो, जिस भी, जो भी रिश्ते को नाम दे दूं, मैं आप सभी लोगों से जानना चाहता हूं, ठीक है। एक एक समझदार आदमी का मेरे पास कुछ दिन, एक दो महीना पहले फ़ोन आया था, हो गए होंगे इस बात को करीब दो महीने, ठीक है। तो एजेड थे थोड़े से, पैंतालीस पचास साल के करीब उम्र रही होगी, ठीक है। उम्र के साथ तजुर्बा भी बढ़ता जाता है। तो उन्होंने फ़ोन किया, हमने बताया कि भाई हमारा जो है पेड ग्रुप है जिसमें सौ रुपये रजिस्ट्रेशन का चार्ज लगता है, ठीक है। उसमें आप अपना नंबर ऐड करवा लोगे तो अगले एक महीने तक यानी तीस दिन तक आपको जो है आपके सिटी की, आपके एरिया की, आपके नियर बाई लोकेशन की जितनी भी वैकेंसी रहेगी वो सब सारी की सारी हम आपको देते रहेंगे आपके व्हाट्सएप पर घर बैठे, ठीक है। आपको जैसी जॉब चाहिए, जिस एरिया में चाहिए, जितने सैलरी की चाहिए, हर सेगमेंट की हर प्रकार की वैकेंसी आपको आती रहती है मात्र सौ रुपये में, ठीक है, अगले एक महीने तक।
अब उन्होंने दिमाग लगाया होगा। तो हालाँकि ऐसा होता भी है, ऐसा नहीं है। देखिए दुनिया में सही लोग भी हैं, गलत लोग भी हैं, ठीक है। अब बहुत सारे युवा साथी क्या करते हैं, पेपर में वैकेंसी देखी और उसमें लिखा रहा कि एयरपोर्ट में नौकरी है, अस्सी हज़ार तनख्वाह है, फट से फ़ोन लगा दिया। नहीं तो फिर ज़्यादा दिमाग और लगाए तो ऑनलाइन वैकेंसी सर्च कर लिए, साइन डॉट कॉम में, नौकरी डॉट कॉम में, कहीं कहीं, ठीक है। अरे भैया, जब आपने पेपर में वैकेंसी देखी उस समय आपने ये भी नहीं सोचा कि एयरपोर्ट किसी के घर की संपत्ति नहीं होती है कि एयरपोर्ट में आपको नौकरी मिल जाएगी। उसकी एक लंबी प्रोसेस होती है, फॉर्म भरना पड़ता है, परीक्षा देना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ऐसे ही आप एयरपोर्ट में नौकरी करने चले गए डायरेक्ट, पता चला वहाँ जा कर के दस बीस हज़ार रुपये और गंवा करके आ गए। और फिर जब गंवा करके आएँगे फिर हमारे पास ज़रूर आते हैं, फिर हमको फ़ोन लगाएँगे कि सर अब क्या करें। हमने कहा जब दिया था उस समय हमसे पूछा था कि सर दूं कि नहीं दूं। यही होता है। उदाहरण के तौर पे बता रहा हूँ, नो पार्किंग एरिया में गाड़ी खड़ी कर देंगे पाँच रुपये बचाने के चक्कर में, ठीक है। अगर पार्किंग वाला पाँच रुपये मांगेगा तो वहाँ नहीं खड़ी करेंगे और जा करके मेन रोड में पार्क कर देंगे। और जब ट्रैफिक पुलिस वाले आएंगे और उठा करके ले जाएंगे तो थाने में जा करके दो हज़ार दे करके फिर गाड़ी छुड़वाएंगे और पाँच घंटे टाइम खराब करेंगे, हाथ पैर भी जोड़ेंगे। यही मेंटेलिटी है इंडिया की लोगों की। वैसे जाएंगे तो दस बीस हज़ार कहीं फेंक आए तो फेंक आए, ठीक है, वो कोई दिक्कत नहीं, पर मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है भाई। देखो नौकरी आपको करनी है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप भी अपना करा लो, वो तो अपनी इच्छा है, जिसको चाहिए वो कराएगा, नहीं चाहिए तो नहीं कराएगा, ठीक है। लेकिन आप अपना खुद का एक दिमाग लगाओ कि सौ रुपये में अगर आपको एक महीने तक आपके एरिया की, आपके सेगमेंट की, आपके घर के आसपास की सभी प्रोफाइल की सभी प्रकार की वैकेंसी अगर हम दे रहे हैं तो आपको लग रहा है कि बहुत महंगा है। अरे मेरे भैया, आप अपने से कहीं नौकरी ढूंढने जाओगे तो क्या सौ रुपये भी खर्च नहीं करोगे एक दिन में? और यहाँ हम आपको एक महीने तक दे रहे हैं, एक महीने तक, एक महीने सौ रुपये मतलब तीन रुपये रोज का हुआ, ठीक है। क्या अपने से नौकरी ढूंढने जाओगे, मान लो एक बार एमपी नगर गए, एक बार बैरागढ़ गए, एक बार मंडी दीप, गोविंदपुरा, बीएचईएल, हर एरिया घूम रहे हो एक महीने तक, तो सौ रुपये भी नहीं खर्च होगा किराए भाड़े में। अब परेशान जो होगे, जो समय बर्बाद होगा उसकी कोई वैल्यू नहीं है क्या? अपना खुद का दिमाग लगाओ आप कि आपको जो है इतनी सस्ती और इतनी अच्छी सुविधा मिल रही है ना, वो केवल स्टाफ सॉल्यूशन सर्विसेज में ही मिलेगी। अभी दूसरी जगह जाओगे दो हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन चार्ज लग जाएगा और वैकेंसी भी पूरी फर्जी मिलेगी। हमारे यहाँ जितने भी लोग पेड ग्रुप में ऐड है, ठीक है, हर सिटी से कम से कम पच्चीस पच्चीस हज़ार लोग ऐड होते हैं, ठीक है, सात सौ आठ सौ ग्रुप है पूरे इंडिया में। पूछ लेना किसी से, अगर सिंगल बंदा कोई बोल दे कि एक भी वैकेंसी आज तक पेड ग्रुप में गलत आई, एक सिंगल वैकेंसी गलत हो कोई, ठीक है।
इसीलिए बोल रहा हूँ कि जिन लोगों को अभी नौकरी नहीं मिली है, वैकेंसी नहीं आ रही है, करवा लो अपना रजिस्ट्रेशन पेड ग्रुप में, अतुल मीणा मत बन जाओ, ठीक है? नहीं तो ऐसे फिर ढूंढते रहना और बैठे रहना। पहली चीज़। अब दूसरी चीज़, जिन लोगों ने पहले से करवा रखा है, ठीक है, उनके लिए ये बात है, ठीक है। अब कुछ लोगों का क्या हुआ कि एक महीना जिनका कंप्लीट हुआ तो उनका चला गया है फ्री लिस्टिंग में, ठीक है। अब दूसरे, दूसरा तरीका बता रहा हूँ, जो लोग पेड ग्रुप में पहले से ऐड है, ठीक है। अब साहब वैकेंसी भी आ रही है, हर एरिया की आ रही, हर प्रोफाइल की आ रही, हर सेगमेंट की आ रही है, ठीक है। पर उसमें से भी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनकी शिकायत रहती है कि सर हमने तो फ़ोन लगाया तो वहाँ से रिस्पॉन्स नहीं मिला, तो सर हमारी तो अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुई, सब सा ये नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। उनके लिए हमने पहले भी बताया था और फिर बता रहे हैं, उनके लिए कंपनी के पास डायरेक्ट ज्वाइनिंग का प्लान है। कौन सा प्लान है? डायरेक्ट ज्वाइनिंग का। पर डायरेक्ट ज्वाइनिंग का मतलब अब ऐसा नहीं हुआ कि आप पांचवी फेल हुआ बोलोगे कि हमको साहब प्रधान उसमें एम्स में डायरेक्टर बना दो, प्रोफेसर बना दो सरकारी विभाग में, तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। कि आठवीं फेल वाला बोले कि हमको एमडी डॉक्टर वाले वैकेंसी में भर्ती करा दो, इसका मतलब ये नहीं होता है डायरेक्ट ज्वाइनिंग का। डायरेक्ट ज्वाइनिंग का मतलब होता है कि आपकी शैक्षणिक योग्यता, आपके अनुभव, आपके कार्य व्यवहार, आपके आचरण, आपकी जानकारी के आधार पर आपके शहर में, ठीक है, आपकी योग्यता के आधार पर जो है नौकरी दे दी जाएगी, ठीक है। पर अब उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए जो चीज़ें आपको नहीं पता है, जो चीज़ें आपको मालूम ही नहीं है, आपने सीधा सीधा वैकेंसी देखा, कहीं भी फ़ोन ठोक दिया, हेलो सर आ जाऊं क्या, ऐसा नहीं होता है मेरे भाई। बातचीत करने का एक अच्छा तरीका आपको आना चाहिए। अगर आप कहीं नौकरी के लिए जा रहे हैं, कैसे आवेदन करना है, किधर से क्या करना है, कैसे आपको रिज्यूम बनाना है, ये सब चीज़ों की जानकारी जो है आपको होनी चाहिए। अब जिनको नहीं है उनके लिए जो है सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है जिसकी डायरेक्ट ज्वाइनिंग करवाएंगे उसमें स्टाफ सॉल्यूशन की रहेगी, पर उसके लिए जो है थोड़ा सा चार्ज ज़्यादा होता है। हर सेगमेंट का, हर एरिया का, हर प्रोफाइल का अलग-अलग है वो चार्ज जो है। आप लोग हमसे फ़ोन पर संपर्क कर लेना तो हम बता देंगे। 9617367946 इस नंबर पर जो है आप चार्ज वगैरह की जानकारी ले लेना। हर सिटी के लिए, हर एरिया के लिए, हर सेगमेंट के लिए अलग-अलग चार्ज होता है, ठीक है।
तो ऐसे लोगों को जो है डायरेक्ट ज्वाइनिंग करवा देंगे जिनकी अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुई है, चाहे पेड ग्रुप में हो चाहे फ्री लिस्टिंग में हो। अगर फ्री लिस्टिंग वाले भी हैं, कोई डायरेक्ट ज्वाइनिंग चाहते हैं तो उनको भी आ, मिल जाएगी, पर हर एरिया की, हर सेगमेंट की, हर प्रोफाइल की जो है आ, जो वैकेंसी होती है वो तो ग्रुप में ही आती है, ठीक है। अगर किसी को नहीं मालूम है, ठीक है, तो आज फिर से बता रहा हूँ कि आप अपना पेड ग्रुप में नंबर ऐड करवा लीजिए जिसके अंदर सारी वैकेंसी आती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको तो वैकेंसी की जानकारी मिलना स्टार्ट हो जाए, ठीक है। अब डायरेक्ट ज्वाइनिंग का भी मैंने बता दिया कि कैसे मिलेगी, कहाँ मिलेगी और उसके लिए क्या तरीका है, ठीक है। जो लोग डायरेक्ट ज्वाइनिंग करना चाहते हैं वो भी स्पेशली संपर्क कर लेना। अब एक तीसरी महत्वपूर्ण बात जो मैं इससे पहले भी दो चार वीडियो में बता चुका हूँ। कुछ लोग बोलते हैं सर सैलरी कम है। अरे भैया, जब सैलरी कम है, ज़्यादा ही सैलरी चाहिए तो ज़्यादा पैसा चाहिए, तो उसके लिए आप नौकरी पे क्यों जा रहे हो? ऐसा कोई काम चालू करो जिसमें अच्छा खासा पैसा कमा सको, और उसके लिए आपको स्टाफ सॉल्यूशन सर्विसेज से बेहतर जगह नहीं मिल सकती है। स्टाफ सॉल्यूशन सर्विसेज के साथ मिल कर के काम करो और जैसा जैसा हम बोलते जाते हैं वैसे वैसा ही वैसा करते जाओ। अगर पैसा नहीं आएगा तो मैं अपनी जेब से देने को तैयार हूँ, मैं अपनी जेब से देने को तैयार हूँ, ठीक है। मैंने बोला मैं अपनी जेब से देने को तैयार हूँ। मैंने अगर बताया कि आप पाँच लाख रुपए महीने के कमाओगे, ठीक है। अब मैंने जैसा जैसा बोला एकदम ए टू जेड आपने वैसा वैसा ही किया और नहीं कमाए तो मैं पाँच लाख दूंगा आपको, ठीक है। बोलो तो इसका एग्रीमेंट कर लेंगे, ठीक है। अब और बोलो इससे ज़्यादा क्या करूं आपके लिए? डायरेक्ट नौकरी में ज्वाइनिंग देने को तैयार हूँ, ज्वाइनिंग के लिए आपको वैकेंसी देने को तैयार हूँ, जिसको कम सैलरी मिल रही है उसको तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। यार इतने सरल सरल स्टेप्स बताता हूँ, इतनी सरल सरल चीज़ें बताता हूँ। अब इसके बावजूद भी अगर आपको नहीं समझ में आए तो भैया फिर आपको नरेंद्र मोदी जी या ऊपर से भगवान ब्रह्मा जी गाइड कर पाएंगे। अब आपको बात समझ में आ गई हो तो भी अच्छी बात है और नहीं आई हो तो भी अच्छी बात है। तो सबसे पहले क्या करो कि जिन लोगों को वैकेंसी चाहिए हर एरिया की, हर सेगमेंट की, हर प्रोफाइल की, हर प्रकार की, तो सबसे पहले अपना पेड ग्रुप में नंबर ऐड करवा लो। अभी फिर से बोल रहा हूँ, ठीक है।
और जो नंबर बता रहा हूँ उसी नंबर पर पेमेंट भेज देना, 9617367946, ठीक है। दूसरे में भेज देना। अभी दो चार दिन पहले किसी ने किसी और को भेज दिया था, फिर हमारे सब पास स्क्रीनशॉट भेजा था, बोले सर हमारा तो ऐड ही नहीं हुआ, पता नहीं किसको पेमेंट डाल दिया था। तो दूसरे के पास मत भेज देना। जो मैंने नंबर डलाया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ए, नंबर डाल रहा हूँ, इसी नंबर पर पेमेंट करके सौ रुपये और उसका स्क्रीनशॉट भेज देना, आपका नंबर तुरंत ऐड हो जाएगा। पेड ग्रुप इंडिया के नाम से आपके पास मैसेज आ जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। और जिनका फ्री लिस्टिंग में होता है उसका फ्री ग्रुप इंडिया के नाम से होता है, लेकिन जब पहले कोई भेजता है तो उसका सबसे पहले ब्रॉडकास्ट में जाता है, तो उनको पता ही नहीं होता कि मेरा कौन से में ऐड है, ठीक है। जब आपके पास पेड ग्रुप इंडिया का मैसेज आ जाए, वही ऑथराइज्ड ग्रुप है स्टाफ सॉल्यूशन सर्विसेज का, जिसमें कि वैकेंसी की जानकारी दी जाती है, तो इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। और जिनको महंगा लग रहा हो या वो लग रहा हो तो फिर जाओ कंसल्टेंसी के चक्कर काटो, नहीं तो फिर जो पेपर में वैकेंसी आती है लिखा रहता है अस्सी हज़ार तनख्वाह मिलेगी, फिर उसमें जाओ दस बीस हज़ार दे करके फिर आना बाद में हमारे पास लौट के घूम फिर के, उस समय तो फिर मिल ही जाएगी आपको आसानी से नौकरी, क्योंकि तब तक दस बीस हज़ार तो गंवा चुके होंगे। जब तक ठोकर नहीं लगती है तब तक इंसान को समझ में भी नहीं आता है, ये भी एक हकीकत चीज़ है, ठीक है। तो जब दो चार जगह ठोकर लगेगी आपको, दो चार जगह दस जगह पैसा बर्बाद कर दोगे, फिर आ जाना, फिर तो सौ का आप पाँच सौ भी मांगेंगे तब भी दोगे, क्योंकि वहाँ से आप भुगत चुके हो ना, इसलिए, ठीक है। तो अब जिनको समझ में आ गई हो तो भैया बहुत अच्छी बात है, और जिनको डायरेक्ट ज्वाइनिंग चाहिए उसके लिए भी हमने तरीका बता दिया। आ, लेकिन इसमें से दो चीज़ों में से डिसाइड कर लेना कि आपको नौकरी चाहिए कि पैसा चाहिए, ठीक है। जिनको पैसा चाहिए वो हमसे संपर्क कर लेना, और जिनको नौकरी चाहिए वो अपना पेड ग्रुप में रजिस्ट्रेशन करवा लो, सारी वैकेंसी उसी में आती है, क्योंकि नौकरी के लिए तो वैकेंसी ही चाहिए होती है, ठीक है। और जिनको पैसा चाहिए वो हमसे संपर्क कर लेना, जिनको पैसा भर कमाना है, ठीक है, नौकरी नहीं करनी है, इंडिपेंडेंट तरीके से पैसा कमाना है, स्वतंत्रता पूर्वक, दो चार पाँच हज़ार नहीं लाखों रुपए कमाना है, ठीक है, घर बैठे आराम से, बहुत आसान ट्रिक से, ठीक है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन चालू कर लेना। कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।